अलो बच्चों लेट इन दी कॉश्शन कोश्शन से इन दी सर्कुट शोंगी रिजिस्टेंस आर गिविन इन ओम्स एंडी बैटरी इस पेडियल विद्ट इमेफ इक्वल टू थी बोल्ट्स रिजिस्टर डैट डिसिपेट्स दी मोस्ट पावर इस तो रिजिस्टर जो के को समझने के लिए हम सबसे पहले यहां देख सकते हैं यहां पर यह और यह हैं पैरलल में और तीनों की वैल्यों डिफरेंट है तो हम यहां पर सर्कुट को थोड़ा सा इस तरीके से बना सकते हैं यह फिप्टी ओंड यह हो गया सिक्स्टी यह थर्टी एंड देन इडिज अगैन एंड़ फिफिटी और यह हमारा सिक्टवेशन कुछ इस तरीके से बनांट है अब यहां पर यह रिस्टेंस आरं वंग Vegan डर्यरिशस्टेंस आर्टू है 58 इह रिस्टेंस आर्ट्री है 62 और यह रिस्टेंस आर्फू है 30 तो 2, 3 और 4 का जो equivalent resistance होगा वो हो जाएगा 1 upon R equivalent is equal to 1 upon 30 plus 1 upon 60 plus 1 upon 50 तो निक 1 by 10 common 1 upon 3 plus 1 upon 6 plus 1 upon 5 तो 6 and 5, 30 is equal to 1 upon 10, 30, 10 plus 5 plus 6 यह वजाएका 6, 5, 11, 21, 1 upon 10, 21 by 30, 7, 20, 3, 7, 21 और 10 तो यह 100 यानि यह इन तीनों का equivalent resistance आगे 100 by 7 तो 100 by 7 ohm इन तीनों का resistance आगे तो अब हम यहाँ देख सकते हैं तो कर्नं क की वालुब ती था था कर्नं सकते हैं 7 for the 28 and 7 to the 14 and lastly we can write 8 so approximately 14 ohm so 14 ohm हमारा ये रेजिस्टर हो गया यानि हमारा जो net resistance से वो है approximately 64 ohm तो current की जो value होगी वो होगी 3 by 64 ये current होगया i यानि यहां से current i flow हो रहे ये current यहां पर distribute होगा क्योंकि यहां पर जो voltage होगा वो 14 i होगा 14 i अब हम यहां देख सकते हैं कि यहां पर current की जो value होगी i is equal to 3 upon r that is 14 by 30 i फिर इसमें हो जाएगी 14 by 60 i और इसमें हो जाएगी 14 by 50 i current भी हमारे different होगे अब हम यहां calculation कर सकते हैं और देख सकते हैं कि maximum power जो आ रही है P क्योंकि यहां पर current कम होगा तो i square r है यानि यह हो जाएगा i square into 50 पहले बाले में यह power p बन हो गई इसी तरी कि यहां पी टू होगी 14 by 30 यानि 7 by 15 7 by 15 i whole square into resistance 30 49 by 2 25 यानि 15 into 15 i square into 30 15 बंदर 50 and 15 to the 30 तो यह आ जाएगा 2 into 49 by 15 i square clearly it is less than p1 पहर आते हैं P3 पर P3 is equals to कितना होगा 14 by 60 यानि यह होगा 7 by 30 i whole square into resistor हमारा 60 होगा जाएगा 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 49 i square by 30 into 30 into 16 यह हो जाएगा 2 और फिर सेजी 15 यह हो जाएगा 49 by 15 i square again it is less than p1 जाएगा last में बचब P4 कम न एकसेब तैने P4 is equals to गोर्टेन बाइर i and 7 by 25 whole square into i square into resistor 50 यह हो जाएगा 49 upon 25 into 2 i square यह भी अगें लेस देन फी वन तो सब्सक्राद पावर जो डिसिपट होगी वो रिस्टेंस आरवन में होगी आंसर प्रेवाइब एक अगेशन तेंक यू